बरुच जिल्ला से गुजरती वैसी नर्मदा नदी पर तयार किये गए नर्मदा ब्रीच का आखिरकार 12 जुलाई रथ यत्रा के दिवस पर लोकारपण किया जाएगा बरुच जिल्ला के लिए दो दिनों के बाद एक शूप समाचार आते हुए नर्मदा मैया बनाय गया ब्रीच का लोकारपण किया जाने वाला है बरुच जिल्ला के नर्मदा ब्रीच पर बने गए और जिसकी लंबे वक्त से बेसबरी से इंताजार की जा रही हो वैसे नर्मदा मैया ब्रीच का 12 जुलाई रथ यत्रा के पावन दिवस पर नायव मुख्यमंदिन दिन पटल के हाथो लोकारपण किया जाएगा दर्बन लली पर बनाए गए गोल्डन ब्रीच पर वहानों का भारन काम करने की आशे से ट्राफिक की समश्या विकट बने थी तैसे में राजे सरकार द्वारा चार सो करोड रुपे के खर्च से गोल्डन व्रिश को समानतर नाया ब्रिच बनाने की मन्जोरी देने के साथ पिछले छे से भी अधिक वर्ष से कामगिरी पूर्ण करते हुए आखिर का ब्रिच का निर्मान कारिया पूर्ण किया गया तो ही अब ये निर्मान किये गए नर्मदा मैया ब्रिच का असारी डूज राथ यात्रा के देवस पर नायाब मुखे मंदी नितिन पटल के हाथों लोकारपन किया जाएगा वर्शोंती आपडल करता है अब अब अगए दरनों अंध बार्मी तारी के आविरियों छै आब रिजनों लोकारपन आवया, राजेन मानीया नायब मुखे मन्तरी श्री और विभागORIA मंतरी श्रीमान नितिन बैं पटेलना वरद अस्ते आ ब्रीज बार तारी के खुलो मुक्वामा आउशे आ ब्रीज नी लंबाई 3.2 किलोमेटर चे लगबक 400 करोड थी वदारे ना खर्चे आ ब्रीज तैयार तियो चे ब्रीज ने नीचे ना भागे आप जोई शको चो ए ब्रीज न प्राकार नी तैयारी ब्रुच मा थाई रही छे ब्रीज अगत्य नी ये वाद चा ब्रीज ना निर्मान थावा थी ब्रुच ना अंक्लेशर ए ट्विन सिटी डेवलोक्मेंट नी आपने जे वर्शो थी वातो करता था जिनी कल्पना करता था ये आवनारा दियोशमा साका ब्रीज बन्वा थी विकास ना अनेक नवा आया मो ए शर्थवाना चे ने भरूतनी प्रजाने आने बहुत बोटा लाब बल्वानों चे त्यारे भू धारासभ्य तरीके मानिय मुख्यमंतरी श्री विजेवे रूपानी नायव मुख्यमंतरी श्री नितिन्दा पडेल अन में ततकाल इन पुरो मुख्यमंतरी श्री मतिया अनन्दी बेन पडेलनों जेटलों अबार मानों एटलों हो चोचे